अपनी मौत से कुछ बरस पहले नवाब अलिवर्दी खां बीमार पड़ गए अलिवर्दी खां की पत्नी बेगम सरफ उननिसा और पोते सिराजुद्दौला हमेशा अलिवर्दी खां के दर्बार में हाजिर रहते थे इन मराठाओं ने तो नाक में दम कर रखा है जहां पना ये आमने सामने की लड़ाई नहीं लड़ते अचाने खमला कर देते हैं जंग फिर से लड़ाई छेड़ी जाए जादातर लेखों ने अपने लेखों में सिराज को एक बदमिजाज, दुष्चरित्र, कुरूर और अयाश नवाब के रूप में दर्शाया है सिराज उद्दौला बिहार के नवाब बने परन्तु इस से पहले कि वो राजकाच सम्हालें अलिवर्दी खा ने अपने विश्वस्त जानकी राम को बिहार के प्रतिनिदी के तौर पर नियुक्त किया शहजादा हुने के बावजूद सिराज अलिवर्दी खा के सिपासालारों पर हुकम चलाने से भी पीछे नहीं हटता था मैं एक बार फिर से आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अंग्रेज एक दिन हमारे सुनैरे हिंदोस्तान की सरजमी को रेगिस्तान में तबदील करके रख देंगे मैंने दादा हुजूर से पहले भी कहा था कि अंग्रेजों का ये लुकाची पी वाला व्यापार एक दिन हमारे व्यापार को ले डूबेगा रवेंद्र नाथ ठाकुर ने लिखा था कि अंग्रेज व्यापारियों ने दूसरों की नौकाओं और जहाजों को लूटना शुरू कर दिया कमपनी के अधिकारियों और उनके रिष्टेदारों ने बिना महसूल दिये अपना निजी व्यापार शुरू कर दिया ऐसे वक्त में सिराज ने राजी संभाला और अंग्रेजों की कारगुजारियों से बहुत सक्तिशे पेश आए गरवानित नवाब और लालची विदेशी व्यापारियों के बीच संघर्श की शुरुवात हो गई सिराज उद्वल्ला को एहसास हो चुका था कि अगर कलकत्ता के फोर्ड विलियम को तबाह नहीं किया गया तो अंग्रेज व्यापारी इसे और भी खतरनाक बना देंगे वो ये भी समझेंगे कि नवाब कायर है 18 जून को नवाब सिराज उद्वल्ला ने अपनी पूरी फोर्ज के साथ फोर्ड विलियम के लिए कूच किया नवाब की फोर्ज की तोपें गरज उठी परतानवी फोजियों ने मुकाबले की कोशिश की लेकिन नाकाम रहे बाद में हॉल्वेल ने कलकत्ता मुहिम के बारे में एक दास्तान गड़ी जिसे ब्लैक होल ट्रेजडी का नाम उसने दिया उसने लिखा कि कलकत्ता में नवाब के फोजियों की जीत के बाद तकरीबन 146 अंग्रेजों को छोटे से कमरे में कैद रखा गया इस वज़ा से कई फोजियों की मौत हो गई कलकत्ता की कामियाब मुहिम के बाद सिराजुद्दौला ने अवाम की भलाई के लिए वक्त देने का इरादा किया लेकिन उन्हें मौका नहीं मिल सका क्योंकि शड़ियंद्रकारियों की मदद से अंग्रेज व्यापारियों और भाड़े के सिपाहियों ने कलकत्ता पर फिर से कबजा करने का फैसला किया इस बार अंग्रेज कबजा करने में कामियाब रहे अंग्रेजों ने मीर जाफर, जगत सेठ, राय दुरलब, अमीर चंद, उर्फ, ओमी चंद से साट गाट कर सिराज का तखता पलट करने का फैसला कर लिया। सिराज ने भी जंग की ठानी और पलासी की तरफ फौज कूच कर गई। 23 जून 1757 की सुब साथ बजे उमसाई गर्मी की दौरान जंग का अगाज। टेक यार पॉजिक्शे। विर्जाफर, राय दुरलब और यार लतीव ये तीनों मौजूद तो थे, लेकिन इन्होंने पलासी की जंग में हिस्सा नहीं लिया। ये तीनों चुप चाप खड़े जंग का जायजा लेके रहें। दिन खत्म होने को नवाब, बेतर होगा कि आप जंग को खत्म करने का होकु दे। कल सुबह सुबह उमून पे हमला बोलेंगे। तो ठीक है, फिर ऐसा ही करो। शाम के पाज बच्चुके थे। नवाब की फौज की शिकस्त हो गई। और मैदाने जंग पर अंग्रेजों का कबजा हो गया। नवाब सिरा जुद्धु अल्ला मुर्शिदाबा से निकल पड़ा। लेकिन भगवान गुला में दुश्मनों की गरफ्त में आ गया। और मिरजाफर के बेटे मीरन ने मुहमद बेख के हाथों उसे कतल करवा दिया। पलासी की जंग को उन घटनाओं का आरंब समझा जाता है, जिस से भारत में अंग्रेजों के आधिपत्य और उनकी जीत का बोर शुरू हुआ।